आप आपके चैनल का कस्टम URL बनाना चाहते हैं तो आपको YouTube में लॉग इन करके रखना है और आपके चैनल पर कम से कम 100 सब्सक्राइबर होना जरूरी है और चैनल कम से कम 30 दिन पुराना होना चाहिए जी हां चैनल पर 100 सब्सक्राइबर कम से कम और 30 दिन पुराना होना इसके बाद आप Customize Channel पर दबा कर वहाँ पहुँच सकते हैं या फिर YouTube Studio से भी जा सकते हैं मैं YouTube Studio से बता देता हूँ आपको कैसे जाना है YouTube Studio पर गये फिर आपने यहां स्क्रोल करके Customization पर क्लिक करना है Customization पर क्लिक करने के बाद आपको Basic Info पर क्लिक करना है basic info क्लिक किया आपने तो आपको यहाँ पर set a custom URL for your channel दिख रहा होगा उस पर click करना है तो यहाँ पर एक by default आपको उन्होंने एक URL दे दी अब इसके आगे आपको numbers या letters भी लगा सकते हैं आपको जो भी लगाना होगा फिर यहाँ पर check आएगा उसको आप check कर सकते हैं और publish बट subscriber होने जरूरी है और 30 दिन पुराना चैनल होना चाहिए इसके बाद URL चेंज करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है इसके लिए मैं फिलाल तो नहीं कर रहा आप अगर करना चाहते हैं तो ऐसे कर सकते हैं और custom URL किसी के साथ भी शेर कर सकते हैं थैंक्यू दोस्तों